अलीगड की ताला और तैल जी के नाम से पैचान है और यहां 200 वर्स पराना ताले का इत्यास है आखिर जानते हैं जी मीडिया के साथ के कैसे अलीगड में ताला त्यार होता है तस्वीर आप यह देख रहे होंगे अलीगड की है और अलीगड का जो ताले का इत्यास है वो 200 व कि आप देख रहे होंगे कि यह इसम्हेर फेक्त्री अजर सबसे पहले बाठATT पट्ट भीप अनने के बाद को पावर प्रेस पर कटने के बाद उसके ताले के आकार दिये जाते उसके बाद फिर जो है यह पतियां कालर के लिए एक दूसरी जगा जाता है कार और और घर एहां आजाती हैं आप अब यह तरशपीर हिंगे है कि पत्या यह अगाई और जो अरव जो जो इस बनाते हुए जार रहा रहे है कि अर्ट्डी आ करनाने की प्रॉस नहीं होती है टाले के लिए सबसे पहले हम जो शीच लेकर आते हैं ऑर यह दो एंएम की पत्ती का डाइ कटिंग से कटवाते हैं, उसके बाद वो हम प्रोसेस पे भेज देते हैं, पाउडर कोटिंग के लिए, हमारे दूसरे प्लांट में जाके वो पाउडर कोटिंग हो जाती है, पाउडर कोटिंग के उपरां, फिर उसको हम यहीं पहले के आते हैं, दोबारा असेंब्लिं करे जाते हैं उसके उपरांथी वो ताला बनता है बले वो उसकी कीमत तीस रुपे से शुरू हो करके तीन अजार रुपे तक की हो वो अपनी जंगे है यहां आने के बाद उसकी असेंबलिंग एक-एक बढ़िया जो टेलेंटेड कारीगर है जिनको हमने पिछले 20 सालों से सिखाया भी है और जो लगातार काम भी कर रहे हैं हमारे हैं वो उसकी असेंबलिंग करते हैं उसके उपरांथी ताला तयार हो पाता है अलीगर में ताले का इत्यास कितना वर्स है बहुत ही उंदा सावाल है कारण क्या है कि जब हमारे देश में योग मोदी जी की सरकार आई उसके बाद उन्होंने सबसे पहले कि हमारे जितने भी कामगार हैं वो एक दूसरे स्टेट से दूसरे स्टेट में पलाइन ना करें इसके लिए उस स्टेट में अगर प्रोष्तान दे रही थी इसी संदर्म में जब हमारे योगी कोवर्मेंट आई हमारे उत्तर प्रदेश में योगी सरकार आई उन्होंने लगातार पिछले दो टर्म से यह दूसरा चल रहा है इन्वेस्टर सम्मिट लगातार जारी रखी हुई है विदेशवर से पैसा ले मिल जाएंगी और हम लोग कार भी कर रहे हैं उसी हिसाब से और रही बात इत्यास की 200 साल पुराना इत्यास है बिटेश काल से ही हमारे यहां अलीगड में ताले बनते रहे हैं पहले हाथ के बने हुए तालों का बहुत जोड था जरूरत कम थी इसलिए हाथ के बने हुए त होती जा रही है अलीगड इंडस्टी वी जिसने चाइना की इंडस्टी को लगातार पीछे दखेल दिया है और जो लोग हमारे कामगार थे यूपी के बाहर जा रहे हैं वह भी वापस अलीगड आकर हमारी फेक्ट्रियों में हमारे साथ कंदी से कंदा मिला के काम कर रहे है तो आपने देखा यह ताले बनाने की प्रोस्टिंग थी यानि तो ताला है उसमें कही सारे लोग मजदूर अपना हाथ का प्रियोक करते हैं उसके बाद ताला त्यार होता है और यहां से ताला विदेशों में भी सप्लाई किया जाता है अलीगड से जी मीडिया के लिए प इस वक्तु में तालीम हो और तैजीव के सहर ताला नगरी अलीगड में है जी मीडिया के साथ आपको दिखाएंगे के आकिर कैसे बनते हैं अलीगड के ताले आप तस्वीरें देख रहे होंगे यह तेक ताला फैक्ट्री है और लंबे अर्से से यहां चली आ रही है और आ है छी चाहती है और आप तस्वीर यह थाएं एतर देख रहा होंगे कटिंग करने के बाहएं जो घसतरीके के ताले जो बनेने है वो इस तरीके सब्सक्राइब देख रहे होंगे यह एक फैक्टरी की तस्बीर है जहां तरजनों मजदूर वर्क करते हुए आपको तस्बीरों में नजर आ रहे होंगे यह तमाम पॉबर प्रेस हैं जिनके माध्यम से इन पत्तियों को काटा जाता है यानि ताले की जो प्रोस्टिंग है व स्टाइड की जाती है तो आपने ताले की पहली प्रोसेटिंग देखी किस तरीके से वो पत्तियां कटती है आप यह पत्ती कटने के बाद रंग होने के लिए एक दूसरी जगह जाती है और रंग होकर फिर वापस इसी फैक्टरी में आ जाती है यह आप तस्वीरें देख होंगे कि यह फट्तियां आ गई है और तमाम जो मजदूर हैं जो वर कर रहे हैं वो आपको आपको असम्बिल करते हुए नजर आ रहे होंगे यह जो ताला है इसे मौटिस लोग कहते हैं यह घरों में दर्वाजों में प्रियोग होने वाला लोग है यह किस तरीके से पूर मानि खरम है हमारी अतुल लौग के नाम इसमें हमोटिस लौग के ताले बनाते हैं जो के हारत में बहुत होता है और यह मेंग डोर के लॉक Сп जो हमारे या की मजबूती है वो कहीं नहीं है पूरे वर्ड में इसलिए आज भी सबसे ज़ादा एक्सपोर्ट भी हमारा भारतीय ताला होता है और पूरा हमारा डोमेस्टिक पूरे इंडिया मार्केट में आसपास के जो भी हमारे नेवर कंट्री है चाह स्री लंका हो नेप सरकार बनने के बाद जो ताले की प्रोस्टिंग है लगातार कारोबारी यहां कितनी अलीगण में फैक्ट्रिया होंगी और सरकार किस तरीके की मदद करती है देगे आदर्णीय योगी जी हमारे मुख्यमंत्री है उत्तरप्रदेश के और वो पिछली इस बार चुकी दूस सम्मिट कराते हा रहे हैं अलीगण में कम से कम MSME सेक्टर और माइक्रो सेक्टर में अगर देखी जाए तो 5000 के आसपास यूनिट है जो एजे वरकिंग कंटीनुवसली चल रही है पिछले कुछ फैक्ट्रियां 25-30 साल चल रही है चालिस साल हो इस फैक्ट्री को चलते हुए और जितना भी हमें सहुलियत यूपी गवर्मेंट दे रही है जैसा के गुजरात में भी हमारी मोधी गवर्मेंट सहुलियत पूरी गुजरात सरकार दे रही है वहाँ जो बेस है वो हाड़वेर लाइन का बेस है आज की डेट में अलीगड जो है वो लॉक्स प्लस हाड़ तोनों है और अलीगड में जितना बढ़िया ताला बनता है आप यह मान लीजे के गोद्रेज कंपनी भी अलीगड में सब्सक्राइब करा रही है हमारे जो मैनुफेक्टर्स है उनसे तो आप समझ सकते हैं कि गोद्रेज यह बहुत ही रिलाइवल नाम है अलीगड में कि हाथ से बने हुए तालों से शुरू हुआ कार्मा आज मशीनी तालों पर डिपेंड हो गया है हाथ के बने हुए ताले अधिकतर हटते चले जा रहे हैं चूंकि उसमें कॉस्टिंग बहुत बैठती है और आजकल हर व्यक्ति को पैसा चाहिए और वह ज्यादा कमाना चाहता है हलाकि अली कट्राइब या जिसमें से कम से कम तीनगार से रले में दील करती है तक आपको एक घर बनाना है आपको अपने समान की सुरच्छा करनी है आपको अगर सुनार की दुकान में देखने जाएंगे तो बहुत ही स्पेशल हाथ के बने हुए ताले